नमस्ते, आओ आज अपन imlikichatni बनाते हैं, खट्टी मीठी और बहुत टेस्टी वाली। तो इसके लिए अपन एक katori इमली लेंगे और उसे रात को ही भिगो के रख देंगे। फिर सुबह उसे हाथों से मैश कर लेंगे। मैश करके और उसे अच्छे से मैश करने के बाद में ना उसे छलनी में डाल करके अपन छान लेंगे। थोड़ी सी मेहनत लगती है छानने में, मगर बनती बहुत टेस्टी है ये। और इसे बना करके स्टोर करके रख लो तो बहुत दिनों तक ये खराब भी नहीं होती और जहाँ मन हो उसको काम में लेते रहो। इस तरह से अपन इसको पूरा छान लेंगे। छान करके इसका पल्प अलग कर लेंगे और कचरा अलग करके और इसे अपन गैस पे कढ़ाई रखेंगे। अच्छे से इसको छान लेते हैं। दबा दबा करके निकालेंगे ना तो इसका पूरा पल्प बाहर आ जाएगा। और कढ़ाई गर्म हो गई है अपनी। अब कढ़ाई में जो अपन ने ये इसका पूरा रस निकाला है ना, इसको अपन कढ़ाई में डाल लेते हैं। ना अपन ने घी डाला ना तेल डाला, कुछ भी नहीं डाला है। ऐसे ही इसे गर्म करना है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए। और अभी जितनी पतली दिख रही है उसके बाद में ये थोड़ी थिक हो जाएगी और इस, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो ये अपनी ऑलमोस्ट थिक हो चुकी है। अब अपन इसमें एक katori मैंने इमली ली थी तो एक katori मैं गुड़ ले लेती हूँ और फिर ये इसमें डाल देते हैं। गुड़ डाल करके अच्छे से अपन इसे भी मिक्स कर लेंगे। पता है एक बार इसको स्टोर कर लेते हैं ना, उसके बाद में जहां मन चाहे इसको यूज करो। एक chmach नमक डालेंगे, आधा chmach हींग डालेंगे ताकि ये गर्म है ना तो फिर हींग इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी और नमक भी मिक्स हो जाएगा। फिर थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए तो ठंडा होने के बाद में अपन इसमें एक chmach लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। जैसे जैसे ये ठंडी होगी ना, देखो ये ऐसे थिक हो जाती है, है ना। तो फिर अपन इसमें एक chmach डालेंगे भुना हुआ jeera और एक chmach ही अपन डाल देंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। एक chmach अपन इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, है ना। और फिर आधा chmach मैंने डाला है kala namak। इसको अपन फिर मिक्स करके कांच की बोतल में स्टोर कर लेंगे। आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो लाइक करना, नए हो तो शेयर करना, सॉरी नए हो तो सब्सक्राइब करना। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए।